मीना जी, आपको नहीं लगता है कि आपके और आपके पिताजी के बीच में जो प्रकरण चल रहा है उससे कहीं ना कहीं जो जाटव समाज है, जो इस समय बड़ा दावेदार है, बीजेपी से यहाँ जीत सकता है, कोई विधायक बन सकता है, समाज पर भी एक सवाल उठ रहा है कि ये आखिर क्या हो रहा है, समाज को क्या नीचा देखने को नहीं मिल रहा? क्योंकि tikaram Jully भी इस जो है कि आप पर मतलब कि इस पूरे प्रकरण के अंदर इन्वॉल्व हैं और tikaram Jully और Jairam Jatav की कहीं ना कहीं इन्वॉल्वमेंट है जिससे आपको परेशान किया जा रहा है। जैसे कि हम जानकारी मिलती है, Jairam Jatav कहते हैं कि जो आपका व्यक्तिगत संबंध है, पारिवारिक जो अनबन है आप लोगों की, ऐसी कोई बड़ी बात नहीं है, ये आने वाले समय में ये सुलझ जाएगी, लेकिन ये चुनाव है और चुनाव में उनको नीचा दिखाने के लिए लोग कहते हैं कि इस तरह का ऐसा कोई आपकी जैसा कि हमें सूचना है और जानकारी है कि आप जब चुनाव मैदान में उतरी हैं, आपके पिताजी पूर्व विधायक रह चुके हैं दो बार और इस बार वो भी मैदान में हैं, क्या आप उनको उन पर निशाना साध कर या आपको लगता है कि आपकी व्यक्तिगत उनके साथ कई अनबन है, उसी एजेंडे को लेकर आप चुनाव में उतरी हैं? नमस्कार, मैं डॉक्टर महेश वर्मा और मेरे साथ हैं भाजपा की संभावित प्रत्याशी Alwar Gramin से मीना कुमारी जाटव और उनसे बात करते हैं। मीना जी, आपका पॉलिटिकल एजेंडा क्या है और किस विजन के साथ आप ये चुनाव में उतरी हैं?
राजनीति में इसलिए आना, समाज सेवा करना, जनता की समस्या सुनना, क्या समस्या है, लेडी को लेडीज़ों के साथ अत्याचार हो रहा है, शोषण हो रहा है, रेप हो रहे हैं जगह जगह, और सरकार कुछ नहीं कर रही है और उनको दबाव मिल रहा है। और
जैसा कि हमें सूचना है और जानकारी है कि आप जब चुनाव मैदान में उतरी हैं, आपके पिताजी पूर्व विधायक रह चुके हैं दो बार और इस बार वो भी मैदान में हैं, क्या आप उनको उन पर निशाना साध कर या आपको लगता है कि आपकी व्यक्तिगत उनके साथ कई अनबन है, उसी एजेंडे को लेकर आप चुनाव में उतरी हैं?
नहीं, कई बार दबाव से, अत्याचारों से, शोषण से, पीड़ित से, तो अपना बाप अपने बेटी के साथ अत्याचार कर रहा है, इसलिए मैं राजनीति में उतरी हूँ। राजनीति का शौक नहीं है, पर जब भी दबाव ज़बरदस्ती से उतरना पड़ रहा है मुझे राजनीति में। ये दिखाना चाहती हूँ, बाप बेटी, बाप बाप इतना कर सकता है, इतना राजनीति में हो के अपने बेटी के साथ इतना अत्याचार करवा सकता है और रिश्तेदारों से ब्लैकमेल करवा सकता है, शोषण करवा रहा है, तो इसलिए राजनीति में इसलिए कूदना पड़ रहा है, मुझे आना पड़ रहा है अत्याचारों के खिलाफ। तो आमने सामने इसलिए आना पड़ रहा है शोषण के लिए। तो बाप बे, बाप बेटी इतना करवा सकता है, आम जनता के साथ वो क्या करेगा। और मेरे से इतना टॉर्चर हुआ जा रहा है, मेरे को मारने की धमकी, मेरे बेटे को मारने की धमकी, और परिवार को मारने की धमकी, तो इसलिए मुझे राजनीति में उतरना पड़ रहा है। पर बाप बेटी को ये दिखाना दिखाना चाहती हूँ, बाप जो बेटी को नकार समझ दिया, अपना खून को निकार दिया, तो वो खून भी अपना क्या कर सकती है? खून भी राजनीति में आ सकती है, अपना देश चला सकती है, एरोप्लेन चला सकती है, बेटी चाहे तो सब कुछ कर सकती है। बेटी को खून को निकालना नहीं मामूली बात नहीं होती।
लेकिन जैसे कि हम जानकारी मिलती है, जयराम जाटव कहते हैं कि जो आपका व्यक्तिगत संबंध है, पारिवारिक जो अनबन है आप लोगों की, ऐसी कोई बड़ी बात नहीं है, ये आने वाले समय में ये सुलझ जाएगी। लेकिन ये चुनाव है और चुनाव में उनको नीचा दिखाने के लिए लोग कहते हैं कि इस तरह का, ऐसा कोई आपकी दशा मनोदशा नहीं है?
नहीं, वो नीचे दिखाना कुछ नहीं है, पर मेरी भी मान जो मान सम्मान है उसके लिए तो जो मान जो बेटी को मान सम्मान नहीं मिला, मान सम्मान के लिए तो बात सारी होती है, होती क्या चीज़ है। नहीं, पहले पाँच साल पहले tikaram Jully की सपोर्ट करी थी जयराम जाटव ने, और अभी उसको टिकट नहीं मिलेगी जयराम जाटव और तो tikaram Jully के साथ ही जाएंगे।
अच्छा। अच्छा, तो आप अपने जो आपके चाहने वाले हैं, आप चुनाव मैदान में आप जा रही हैं, गांव-गांव जाती हैं, क्या कहना चाहेंगे अपने चाहने वालों को?
चाहने वाले को अच्छा नेता चुने और भ्रष्टाचार नेता नहीं चुने, जो बेटी का मान सम्मान करते हो। और आगे ये कहना चाह रही हूँ, आगे नेता कोई ऐसा नहीं कर सके, बहन बेटी को निकाल नहीं सके, और ऐसे में आवाज़ उठानी चाहिए। और मैं उनके जनता के साथ रहूँगी, बेटियों के साथ मान मान सम्मान के लिए मैं खड़ी रहूँगी।
आखिरी में जयराम जाटव जी बड़े दावेदार हैं, संभावना यह है कि उनको टिकट मिल सकता है, ऐसी खबर आ रही है, तो ऐसे में अगर टिकट मिलता है तो क्या उनका आप सपोर्ट करोगी या विरोध करोगी?
नहीं, मैं जनता के साथ रहूँगी, जो उसके कारनामे उनके सामने, जनता के सामने लेके आऊँगी, जनता के सामने लेके आऊँगी।
जनता के साथ
ऐसा लोगों को, भ्रष्टाचार नेताओं को तो सामने ही नहीं आना चाहिए था। जो बेटी का मान सम्मान नहीं करते तो वो जनता का क्या मान सम्मान करेंगे। और मैं उसके जो उसको जयराम जाटव को टिकट मिला तो मैं आमने सामने चुनाव लड़ूंगी, निर्दलीय चुनाव लड़ूंगी।
निर्दलीय। आपका पिताजी के साथ जो प्रकरण चल रहा है मालाखेड़ा के अंदर पोस्टर में आपके बेटे को आपके भाई के साथ झगड़ा हुआ, उस पर फिर को मामला दर्ज हुआ, क्या है पूरा मामला?
नहीं, बेटा मालाखेड़ा बाईपास पोस्टर लगवाने गया था, तो उसके पोस्टर को हटा गया, फाड़ा गया है मेरे भाई ने, जयराम जाटव के बेटे ने। तो उस पोस्टर को विशाल को, मेरे बेटे को मारा है और गर्दन पकड़ी है और उसको पोस्टर का हटा के फाड़ गया है। मालाखेड़ा मालाखेड़ा तो थाने थाने में गए थे, बेटे को मारपीट करी जब उनने एफआईआर दर्ज नहीं ली मेरी। एफआईआर दर्ज को भी जयराम जाटव का फ़ोन पहुँच गया था, इनकी एफआईआर दर्ज मत लेना। तो फिर दूसरे दिन एफआईआर दर्ज हुई थी हमारी। और फिर आ, मेरी फेसबुक और आईडी थी वो मेरी जयराम जाटव के बेटे ने विजेंद्र कुमार ने मेरी आईडी बंद कर दी है और इसमें दूसरे दिन लिखने वाले थे हमारा मेरे मेरी बेटी का मेरा समझौता हो गया। और समझौता और मैं थाने गई थी, मेरी एफआईआर दर्ज नहीं ली, कि साइबर थाने में गई थी तो मेरी रिपोर्ट दर्ज नहीं ली। रिपोर्ट दर्ज नहीं ली थी तो फिर जयराम गए, जयराम जी गए थे और उसका बेटा गया था विजेंद्र कुमार, तो दोनों दोनों गए थे, दोनों गए थे। फिर एफआईआर दर्ज मेरी नहीं करवाई गई और विजेंद्र कुमार का उसका फ़ोन नंबर फ़ोन नंबर आ रहा है उसमें और हैंग करिए जब।
मीना जी, आपको नहीं लगता है कि आपके और आपके पिताजी के बीच में जो प्रकरण चल रहा है उससे कहीं ना कहीं जो जाटव समाज है, जो इस समय बड़ा दावेदार है बीजेपी से या जीत सकता है, कोई विधायक बन सकता है, समाज पर भी एक सवाल उठ रहा है कि ये आखिर क्या हो रहा है, समाज को क्या नीचा देखने को नहीं मिल रहा? क्योंकि आपका संबंध बाप बेटी का है, दुनिया तो ये जानती है। इसको लेकर आप समाज को क्या कहना चाहोगे कि हम ऐसा कोई नहीं है?
नहीं नहीं, जाटा समाज है तो अच्छा नेता चुने, भ्रष्टाचार नेता नहीं चुने, जो बाप बेट जो बेटी की इज्जत नहीं करता हो, मान सम्मान नहीं रखता हो, तो ऐसा नेता राजनीति में आना भी नहीं चाहिए। और जो जो समझौते की बात है वह समझौता हम नहीं, समझौता ना हमारा हुआ है, नहीं हम समझौता करेंगे। चाहे मेरी उंगली से चाहे मेरी गर्दन तक टक जाए, कट जाए, जब भी मैं समझौता नहीं करूँगी।
Jairam Jatav ये कह रहे हैं कि हमारे ऐसी कोई बात नहीं है, समझौता हो गया है।
नहीं, उसके कहने से क्या है, वो अफवाह फैलाई जा रही है। अच्छा। मेरी बेटी का मेरा समझौता हो गया, मेरा कोई समझौता नहीं हुआ, नहीं मैं समझौता करना चाहती हूँ। जो मेरे मान सम्मान को ठेस पहुँची है उसका जवाब देना ज़रूरी है।
ये थी हमारे साथ मीना कुमारी जाटव। उसी तौर पे कह रहे हैं कि उनका जो एजेंडा है चुनाव लड़ना है और महिलाओं के सम्मान और जिस तरह अत्याचार हो रहे हैं महिलाओं पे खास तौर पे, और अपने पिताजी के बारे में उन्होंने कहा कि जो अनबन है बहुत ये लंबे समय से आ रही है, अपने पिताजी पर निशाना साध रही हैं कि अगर पिताजी को टिकट मिलता भी है तो फिर भी ये निर्दलीय चुनाव लड़ेंगे अपने सम्मान के लिए और अपने स्वाभिमान के लिए। देखते रहे DEMOCRATIC Bharat. मेरे सहयोगी रमन वर्मा के साथ मैं डॉक्टर महेश वर्मा।